सूर्य किर्णों के बिना, खुश्बू हवा के बिना और राजा प्रधान के बिना अधूरा है मराठा सामराज़क के मुख्य प्रधान पेश्वा बालाजी विश्वनात के निधन से हमारे सामने एक बहुत बड़ा प्रश्ण है नए पेश्वा का चुनाव, कोई है, जो सहम इस जिम्मेदारी को स्विकार करे? पेश्वा की जिम्मेदारी हमारे लिए बड़े सम्मान की बात होगी, चत्रपती. हमें बड़ी खुशी हुई शिर्पत राओ, क्या सारा दर्बार पंत प्रदिनिती के सुजाओं से सहमत है? महराज, इस वक्त इस दर्बार में एक ही तलवार है, जो समस्तमराथा सामराज्य और पेश्वा की पगड़ी का मान रख सकती है, और वो है बाजिराओ. शर्त्रबदी शमा करें, पर ये दर्बार की हसी उड़ाने वाली बात है. कैसी हसी पंत प्रतिनी दी, आप तो अकेले हसरे हैं, अपनी योग्यता साबित करने का हक हर एक को होता है. पुत्र अगर पिता की पगड़ी पैन ले तो इसमें पिता की बुद्धी तो नहीं आ जाती, चंदन के वुरुष को भी सुखन देने के लिए एक उम्र की अवशक्ता होती है. पर काटा छोटा हो तब भी चुबता है, काई मरता है? चिते की चाल, बाज की नजर और बाजिराओ की तलवार पर संदेह नहीं करते हैं. कभी भी मात दे सकती है. मैं बाजिराओ बल्लाड, स्वर्गिय पेश्वा पालाजी विश्वनात का पुत्र. खुद को पेश्वा के पद के लिए योग्या मानता हूँ और इसके लिए हर कसावटी से गुजरने के लिए तैयार हुए. कसावटी तो जरूर होगी बाजिराओ. और उसका फैसला हम नहीं. पर अंत प्रतिनिदी करेंगे। वो मयूरपंग जो इस वक्त मिट्टी के धेर में खड़ा है उसे तुम्हें अपनी तलवार से नहीं, बल्कि तीर से दो इस्तों में तोड़ना होगा बाजिराओ. शस्त्र चलाकर तुम्हें शास्त्र की समझ भी देनी होगी। अब देखते हैं चीते की चाल और बाज की नजर। माराज शर्ती मयूरपंग को दो हिस्तों में तोड़ने की और पूरा दरबार देख रहा है। मयूरपंग अब भी वैसा का वैसा है। पर पहले से कुछ छोटा है। मिटी चानिया अधा तुकड़ा वहीं मिलेगा। ये था मेरे शस्त्र का परिचाय। अब शास्त्र सुनिए। वो मिटी हिंदुस्तान की है और वो मयूरपंग मुगल सल्तनत का पेड़ जिसकी जड़े हैं दिल। और वो तीर है। माराथा सामराचिका। जड़ पे वार करो तो बड़े से बड़ा पेड़ भी किष जाता है। कमाल है तुमरे सोटी पेशा जढ़ जड़े जड़े हैं टूटल्ड़े हैं अजटल्ड़े स्ट्र के जड़े हैं स्ट्र के जड़े हैं कर दो, कर दो, कर दो!